हमारे चार सहयोगी दिल्ली के अलग अलग हिस्सों से अलग अलग इलाकों से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। राम किंकर सिंह इस वक्त आनंद विहार से हमें नजर आ रहे हैं, मंडी हाउस से श्रेया चटर्जी बनी हुई है, अरविंद ओझा की भी मौजूदगी है, दिल्ली में अमित भारद्वाज भी मौजूद हैं, सेंट्रल दिल्ली में अरविंद ओझा। अरविंद, आपका पहले रुख कर लेते हैं। तो दिल्ली के दंगल को लेकर हर एक पार्टी पूरी जोर लगाकर पूरी शक्ति के साथ उतरी हुई है, लेकिन जनता क्या कह रही है, हवा का रुख क्या कह रहा है, कितने उत्साहित जनता, किस तरह से पूरी तैयारी, बताएं आप।
देखिए, उत्साह तो पूरा है, लेकिन जनता क्या कह रही है आ, ये तो नतीजे बताएंगे। जब आ, वोटिंग का जो आ, गिनती है वो शुरू होगी तभी बताएंगे। लेकिन हाँ, ये बिल्कुल है कि आ, चुनाव प्रचार कल थम चुका है। आज जो आ, कार्यकर्ता है वो डोर टू डोर कैंपेन करेंगे, लोगों से मिलेंगे, सोशल मीडिया के जरिए प्रचार करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन जिस तरीके से MCD election के लिए बीजेपी और आम आदमी पार्टी ने पूरी ताकत झोंक रखी है, इसी में भ्रष्टाचार का मुद्दा उठा, तिहाड़ जेल आया, महाठग की चिट्ठी आई, कूड़े का पहाड़ आया, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप चले, लेकिन वो सब कुछ अब थम चुका है। आ, वोटिंग का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। आ, दोनों ही पार्टियां दावा कर रही हैं। एक तरफ आम आदमी पार्टी कर रही है कि पंद्रह साल तक बीजेपी काबिज रही, अब आ, केजरीवाल मॉडल चलेगा, तो वहीं बीजेपी का कहना है कि नरेंद्र मोदी आ, आ, के सपनों की दिल्ली बनेगी। तो इन आ, तमाम मुद्दों को लेकर आ, दोनों ही पार्टियां, आ, दोनों पार्टियों ने पूरी ताकत झोंक दी है।
ठीक है अरविंद,
लेकिन कल बताऊं, जब वोटिंग होगी तो दिल्ली पुलिस ने भी पूरी तैयारी कर रखी है। खासतौर पर सेंसिटिव जोन नॉर्थ ईस्ट की बात की जाए, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली की, तो वहां पर पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवानों की तैनाती होगी।
ठीक है अरविंद, आप हमारे साथ बने रहे।
पूरी दिल्ली में सुरक्षा।
जल्दी जल्दी हर एक सहयोगी का हम रुख कर लेते हैं ताकि और ज्यादा जानकारी हर एक इलाके से हम दर्शकों तक पहुंचा सकें। अब अमित भारद्वाज का हम रुख कर लेते हैं। अमित, किस तरह से आप अपनी तैयारी वहां पर देख पा रहे हैं, क्योंकि बहुत कल महत्वपूर्ण दिन है पूरे लिहाज से दिल्ली के लिए, दिल्ली की जनता के लिए MCD चुनाव अपने आप में भारतीय जनता पार्टी के लिए कितनी बड़ी चुनौती होगी, क्योंकि ये बहुत आसान नहीं होने जा रहा है चुनाव, सबसे कड़ा अब तक का ये MCD चुनाव बताया जा रहा है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आशुतोष आप। देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए कितनी बड़ी चुनौती है इस बात से समझ में आ सकता है कि बीजेपी ने इस दफा केंद्रीय मंत्रियों को काम पे लगाया दिल्ली में एक MCD चुनाव में प्रचार प्रसार करने के लिए, और इसके साथ साथ देश के अलग अलग राज्यों के बीजेपी के मुख्यमंत्री दिल्ली में आपको कैंपेन करते हुए दिखे और स्ट्रैटेजिक लोकेशन भी इन लोगों को दी गई थी। अगर आप उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य की बात करेंगे तो कल वो नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में दिखाई दिए, उन इलाकों में गए जहां पे दंगों की वजह से लंबे समय तक माहौल जो है वो तनावपूर्ण रहा था। और इसी तरह से यूपी के अलग-अलग मंत्रियों को भी यूपी से सटे हुए इलाकों में प्रचार कराया गया। यानी कि बीजेपी को पता है कि ये साख की लड़ाई है, चौथी बार जरूर जीतने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अगर नहीं जीतते हैं तो नैरेटिव वॉर में कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी उन पर निशाना साधेगी। दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी की स्ट्रैटेजी देखिए कि वो बीजेपी के का जो पूरा कैंपेन रहा जिसमें वो भ्रष्टाचार से लेकर सुकेश की बात करते रहे, उस पर जवाब नहीं दिया आम आदमी पार्टी ने, बल्कि जनता के बीच गए। मनीष सिसोदिया एक तरह से इस पूरे चुनाव प्रचार प्रसार का चेहरा बन गए आम आदमी पार्टी के, और नुक्कड़ सभाओं में मनीष सिसोदिया की स्पेसिफिक स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल कर रहे थे। वो महिलाओं से खासकर पूछते थे कि आम आदमी पार्टी ने क्या काम किया, और फिर महिला वोटर्स जो होती थी वो गिनवाती थी।
ठीक है,
यानी कि लोगों को लोगों के थ्रू ही रिमाइंड कराया जाए कि उनका ट्रैक रिकॉर्ड क्या रहा है। और नैरेटिव का भी मामला आशुतोष कि अगर आम आदमी पार्टी इस बार जीतती है तो लोकसभा के लिए भी एक रास्ता तैयार होगा आम आदमी पार्टी के लिए।
ठीक है अमित। अमित, आप हमारे साथ बने रहे।
जी।